हेलो दस्तो, वेलकम बेक टू माई योट्यूब चेनल, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे गाउं के बारे में जो समुदर पर बसा है, जहां तेरते हैं घर, दुनिया में लोग अलग-अलग जगाउं पर रहते हैं, कोई गाउं में हैं, तो कोई सहर में हैं, कोई गाउं पह नाम के यह बस्ती चीन के फुजियान राज्यों के निंगडे सहर के करिद समुदर पर बसी है, यह तकरीबन 7000 मचवारे रहते हैं, टांका को चिपसी ओंडसी नाम से भी जहाना जाता है, यह गाउं लगबक 1300 वर्स पुडाना है, चीन में 700 एसुसन में तांक राज्यों का सासा नुआ गरता था, इन बच्वारे ने 700 एसे सासा को के उत्पी डंग से दुखी होकर समुदर पर रहने का फेसला किया, उन्होंने समुदर में अपनी नाव पर घर बनाए और रहने लगे, तब से लोग समुदर पर ही रह रहे हैं, और वहां कभी कभा ही जमिन पर आते लोगों से नफलत करते हैं, और उन्हें अपने पास भी नहीं आने देते हैं, टाकार जन जाते के लोगों का पूरा जीवन पाने के घरों और मचलियों के सिकार में ही बिच जाता है, यह लोग मचलियों को पकट कर अपना जीवन चलाते हैं, चिन में मचलियों को लेकर खा जहां वह लोग कार्यकम करते हैं और बच्चे भी वही खेलते हैं वह लोग समुदर किनारे बसे लोगों के साथ साधिया भी नहीं करते हैं वह अपनी बस्ती में नावों पर ही साधिया करते हैं हाला कि आप इनकी जीवन सेली में बदला होने लगे हैं स्थानिय सरकार के प्रोटसांग के बाग टांका समूं के कुछ लोगों ने समुंदर के किनारे घर बना लिये पर टांका समूं के कुछ लोग अभी भी अपने परम परागत तेरते हुए घरों में ही रहना पसंद करते तो देखा ना आपने की किस तरह ये लोग समुदर पर रहते हैं आपको अभी भी यकिन नहीं हो रहा होगा लेकिन ये बिल्कुल सच है कि समुदर पर भी गाउं बसता है तो फ्रेंड्स आज के लिए बैस इतना ही मिलते हैं कल फिर तब तब के लिए नमस्कार वीडियो पसंद आने पर एक लाइक ज़रूर करना आपकी एक लाइक हमारे लिए बहुत इंपर्टन है तो प्लिस लाइक और शेयर मैं वीडियो थेंक्स तो आल पर वाचिंग मैं वीडियो तिल दे एंड बाई